करता हूं आपका आज की टूटोरियल में आज हम बात करने वाले इन टेबल के बारे में टेवल एक कॉंप्लिकेटिट कॉंटेंट है जैसे कि जब हम कोरल में टेबल जब ड्रॉ करते हैं तो हमें काफी सारी प्रॉब्लम्स करने पारती हो कुछ लोगा का मानना है कि हम कोरल मे दूसरे आधर सोफ़ेर्स की अफ़ल जते हैं तो इस वीडियो के वादम से मैं आज आज आपका जो डूट है किलिर करने की कोशिश करूंगा चलिए फीडियो शुरू करते हैं, फिडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे मिसाचर करने रिकवेस्ट करूंगा कि अगर आप को ने मैंने चलो कपी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज में चैन को सब्सक्राइब कर ला है और साथी साथ इस बैल आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि जो मैं लेटेश वीडियो अप्लोड करता हूं उसका नोटिक्रिजेशन आपकी मॉवाल स्कीन और आपके मिल्स सक पहुंच जाए तो देख सकते हैं आप यहां टेबल में कुछ कॉंटेंट है जैसे कि ड्राव टेबल डिस्टीब्यूट और स्लेक्शन इंसेट सेल कि क्या है और इसका हम कैसे यूज़ करते हैं तो इसके लिए मुझे एक रेफरेंस लेना पड़ेगा चलिए हमने रेफ बता होने चाहिए वह है रो और कॉलं की रो क्या है और क्या योंटली बोक्सटर वो कहलाता है और अपढ़े सकते हैं जो वटिकली जो बौक्स कउलरम नहीं और अपको रोकशन के नहीं और क्या नहीं होगे कि और फ्रौब्लम जो मैं रेफेर्न्स दिखता हूं हर इक सब दिजइन बनाते तो आपके गया सकते ही नागा सकते हूं के हम अब को कतने की दिजएन कि नहीं है तो यहां जो तुम कर लिए feeling कर ली तो साई काॉलम को को का टाूँ और performance ब्लेश लाइन कि याने के भी इस बार को किए क्या करते हैं अक्सर मैंने भी करा इस बार को इस बात को किए कीबोर्ड से मैं प्रेस के D भी से क्या होता है graph अक्टिव हो जाता है जो कि आपको polygon टूल के अंदर देखने को मिलेगा तो जब मैं ग्राफ ड्रॉख करूँगा वह भी टेवल के तरह रहा होता है और लोग टूल वक्स लेकर इस पर ड्रॉख कर लेते हैं नहीं यह गलत है और कुछ लोग लाइन जो फ्रियान टूल जो लाइन है उसकी सहतہ से भी किए ट्रेवल ड्रॉख करते हैं ठीक है हो तो ग by default कुछ भी लिखा हो सकता है तो आपको यहां पहले रो टाइप करना है रो है मेरी 18 और यहां मुझे 5 टाइप करना है टैप से आप नीचे जाएंगे अगर आपको इतना ही बड़ा बड़ी बनानी है तो आप इसको उपसे ट्रेस कर सकते हैं अधर वाइस आप यहां इंडिविजुली एक ड्रो करना है ठीक है तो यह हो गया ड्रो टेबल अब इसके जो सेकंड कॉंटेंट है वो है डिस्ट्रिवूट का मतलब है जब आपको जो आपकी जो रेक्वार्मेंट है कि आपको कौन सा सेल कितना बड़ा रखना है आप पहले इसको अरजस्ट क पहले वाले के तो मैंने स्टीक कर लिया मगर आप यहां देखे जहें कि कॉलम जो देखें तो यह देखें आप यह पर्टिकुलरी आपस में बिल्कुल प्रॉपरली डिवाइट नहीं है यह एक जैसे नहीं है कोई छोटा है देखे लाश्ट वाला चोटा है अससे बड़ा यह अध्यश्य को डभाय श्लेक्ट कर लेंगे तो देखें़े जिए वर्तिकली सेलेक्ट और आप को रॉय राइट क्लीक करना है और आप देखेंगे इसक् packs हो अइसे वो활 करना फोटेंगे-जैलोर्हो चार हो जह शोंच को सेलींぎ, हो वसे एक्या और दापने दूर्पर क सब्सक्राइब करना से तो यह जाएगा यह से शुर्ण करते हैं अब आप में यहां देखें और इंसर इसंट ऊलिप तो सब्सक्राइब से मिलकर आपको अब इसे हैं करना है पहला अजोष को सलट करना राइट क्लिक करेंगे और करेंगे ईंसर्ट सेल अब को बढ़ाना है तो इन सेल और जो आप इंसर्ट करेंगे वो सब्सक्राइब युद्स पराप अगर अगर आप नीची आता थिक तो मैं क्या करूंगा इन दोने का स्लेक्ट में कर लेताँ है इसकी सब्सक्राइब कमान्ड है Ctrl M यह हो गया अगर आप रेफरेंस में देखें तो इस्टूडेंट वाले लाइन भी पूरी आपकी यह मर्ज है ठीक है आगर ग्रेड देखें तो ग्रेड इतना मर्ज है फिर यह लाइन छोटी होई है फिर यह इतना मर्ज है यहां तक कर लिए हमने बिल्कुल ठी टीचर सिगनेचर है यह भी मर जाए ठीक अब इसके बाद जो आती है टाइपिंग के लिए आपको क्या करना है यही एक मेजर पार्ट है जो जब हम इसको करते हैं तो हमें प्रॉब्लम से रखती है और हम इसको छोड़ देते हैं देखिए कुछ लोग क्या करते हैं टेबल के तरह आगे के वाले सेलमर नहीं होता ठाप तो रहें करना है हम टाइब करेंगे वह में यह हमारा टेबल टुल है इस हही हमें एक्टिव रखना है तो आप पहले इसको सबको sy artists करने और आप जाएं टेक्स पर पहले आप जाएंगे करेक्टर फार्मेटिंग पर आपको क्लिक करना है फोन साइज पर जाएंगे च्छोटे हैं और मैं इसके लिए तैन ठीक है आपको सिर्फ दिखाने के लिए आप अधरवाइज अपनी रिक्वर्मेंट के साथ कितना भी और जो आप वर्टिकल देख रहें से करेंगे सेंटर ठीक है यह मारा काम हो गया और तो कर देंगे जैसी आपने इसको इसको आपने मुट्र पेटलिक किया तो देखिए यहां टाइपिंग कर दो चुका यहां आपको लिखना है डिपोट कार्ट अब तेक है यहां मैं इसक कर लेता हूं शिफ्ट एसका जो चेंज के सब्सक्राइब बताया हूं आप डिस्क्रिप्शन में वह देख सकते हैं और यू दबाएंगे तो यह अपर केस हो जाएगा ठीक है तो आपकी में एक पॉप अन होगा और वह आपसे कहेगा आप इसको मूव करना चाहते हैं सेल में जाना चाहते हैं या फिर आप देब नेस्ट करना तो एक सेल और इंसर्ट हो जाए तो आपको आई थिंक मैं मुझे याद नहीं आ रहा आप जो लास्ट वाला ऑप्शन है नीच उसके सेकेंड जो अप्शन है आप उसपर चेक लगाएं रोके कर दें क्याकि वह अब जो सेकेंड देस्में में इस्टुडेंट टायप कर लेता हूँ स्टुडेंट फिटीक मैं नेक्स्ट करता हूं इसमें देखेंगे आप ग्रेड ग्रेड और हाईपोन लागा लेता हूं यहर आप टैप करेंगे अक्यादंट 1234 दभाएंगे math मैं पुरा टाइप करूँ आतो जो वीडियो जो है हमारी बड़ी हो जाएगी इंग्लिश और आतो आतो पाँ सर्दीव एक हता आतो एक है लिए अक हाँ पाँ पाल इसको में मर्च कर लेता हूँ इन दोनों से लोगा मर्च कर लेता हूँ अब जो में चीज आप देख सकते हैं आप इसको टाइटल केस कर सकते हैं इसको और आपको जो लेफ्ट अलाइनमेंट करना है और आप जाएं टैक्स पारिग्राफ सेटिंग और आप इसको जो अर्टिकल इसको कर दें तो देख सकते हैं आप वो लेफ्ट अलाइनमेंट हो जाएगा इसका और इसको ब्लैक करते हैं कलर दे सकते हैं कि यह तो हमारी होगी टेबल क्रेट और इस ते लेकर आप वगर कोई कोशन है तो आप मेरे कमेंट शेक्शन में बताएं देखिए अब आता है कर दो फिलिट क्या हैस्प्रेट यानिके अंदर काक बहुत जाया निईक अंक जिए डिखा ओगा कि आप अकसर तो क्याश मिमushi में है मारे इसमें हम देखते हैं कि रुपीस और हापिस के बराबर से ही एक और उसमें कॉलम डिभाइद होता है इसमें हम पैसे लेखते हैं, पीस करते होता है, for example, हिमा लेजिए जो लिखा है, मैं इसी को select कर लेता हूँ, और मुझे इसके इंदर वो चाहिए, एक और इसको partition चाहिए, तो red click करूँगा, और split into column, तो मुझे एक ही चाहिए, मैं इसमें one type कर लेता हूँ, और okay, देखें हैं आप, आप देख सकते हैं, वो इसमें divide हो चुका है, आप उसको adjust कर ले, आप अपने requirement करने उसको adjust कर ले, देखिए, आपने देख एक गवार करी होगे, यह जो outline देख रहे हैं आप, यह जो border है, इसके मैं क्लिक करता हूँ, और आप border पर आएंगे तो देखें all border है, यानि कि सभी पर border, आप मैं में चाहिए outside border, outside पर क्लिक करते हैं, उसको आप amount को बढ़ा लीजिए, देख सकते हैं आप इसके जो outline है, सिर्फ वो ही बढ़ चुका है, आपके सब normal है, देखे subscribe करना ना भूलें, और हमारी वीडियो को ज़्यादा शेयर करें, मोटिवेट करते रहें, thanks for watching